नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित Astrologer. आज हम बात करेंगे 20 नवंबर 2021 से गुरु जो हैं कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे, धनिष्ठा नक्षत्र रहेगा। इसके प्रभाव से हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, कैसा हमारा कार्य व्यापार चलेगा, संतान सुख कैसा रहेगा और रोग बीमारी क्या किस प्रकार से गुरुदेव हमें क्या देंगे, किस राशि वाले को कौन सा लाभ होगा, तो यह आज सारी जानकारी जो है हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे, जैसा आप जानते हैं ये हमारा चैनल है जन्म कुंडली हस्तरेखा रत्न वास्तु ज्योतिष के समस्त कार्य हमारे कार्यालय से किए जाते हैं। इसके साथ ही साथ जो है शेयर मार्केट की एस्ट्रोलॉजी यानी कि gold, silver, Nifty, Nifty bank की तेज़ी मंदी जो है दैनिक परीक्षण दिए जाते हैं, वो भी आप प्राप्त कर सकते हैं। अब आज हम बात कर रहे हैं सबसे पहले कि 20 नवंबर से गुरुदेव बृहस्पति जो हैं कुंभ राशि में प्रवेश कर रहे हैं और कुंभ राशि जो है शनिदेव की राशि है, तो इन पे इनका क्या असर रहेगा ये हम देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि मेष राशि के कुंभ यानी ग्यारहवें भाव पे मेष राशि के कुंभ राशि आती है, तो कुंभ राशि पर क्या असर रहेगा। तो जी हाँ दोस्तों, कुंभ राशि वालों के लिए गुरु जो है धन्य धान्य की पूर्ण व्यवस्था करेंगे आपके लिए। गुरु की जो है पंचम दृष्टि चतुर्थ भाव पे पड़ रही है, यानी कि जो है गुरुदेव की चौथी जो पांचवी दृष्टि, जो गुरुदेव की पांचवी दृष्टि है वो तृतीय भाव पे पड़ रही है। इसके प्रभाव से आपका पराक्रम बढ़ेगा, आपका मान सम्मान कार्य, आपको इन सभी चीज़ों में सफलता की प्राप्ति होगी। इसके साथ जो है पंचम भाव पर गुरुदेव की दृष्टि रहने से संतान, विद्या, बुद्धि, विवाह, इन सारे कार्यों में आपको सफलता मिलेगी और जिनके यहाँ पुत्र संतान नहीं है उनके यहाँ पुत्र संतान की उत्पत्ति भी हो सकती है। इसके साथ ही साथ गुरुदेव बृहस्पति की जो दृष्टि पड़ रही है, जो नौवीं दृष्टि पड़ रही है वह सप्तम स्थान पर पड़ रही है। तो जिन जिन भी लोगों के शादी विवाह नहीं हुए हैं या किसी काम में अड़चनें आ रही हैं तो उनके पुनः कार्य सिद्धि के योग बनेंगे। तो इस प्रकार से जो है गुरुदेव बृहस्पति आप लोगों के लिए शुभ फल देगा। मेष मेष राशि वालों के लिए गुरुदेव शुभ फल आपको प्रदान करेंगे। अब अगली राशि हम देखेंगे कि वृषभ राशि वालों के लिए गुरुदेव का क्या फल रहेगा। तो गुरुदेव का जो गोचर हो रहा है वह आपके चतुर्थ दसम भाव पे हो रहा है। तो दसम भाव से पंचमी दृष्टि धन्य धान और कुटुंब के भाव पे पड़ रही है। इसके प्रभाव से आपके घर परिवार में जो है मंगल कार्य होंगे, कुटुंब परिवार में मंगल कार्य होंगे, धन्य धान, इंश्योरेंस आदि की वृद्धि होगी। इसके साथ ही साथ जो है सातवीं दृष्टि जो पड़ रही है चतुर्थ भाव में, तो भूमि, वाहन, भवन, इनसे संबंधित जो आपके रुके हुए कार्य हैं वे कार्य आपके पूर्ण होंगे।
इसके साथ जो है छठ नौवीं दृष्टि जो पड़ रही है वह पड़ रही है आपके छठवें भाव पे, ऋण रोग और शत्रुओं के स्थान पे, यानी कि इसके प्रभाव से आपको कुछ रोग कष्ट आदि उत्पन्न हो सकते हैं और कर्ज आदि की भी संभावना बन सकती है, इसलिए सावधानी रखें, कर्ज आदि ना लें। रोग आदि होने पर जो है तुरंत उपचार कराना आपके लिए बेहतर रहेगा। अब हम देखते हैं कि तो मिथुन लग्न वालों के लिए गुरुदेव क्या असर करेंगे। तो भाग्य भाव में गुरुदेव का गोचर हो रहा है, धार्मिक कार्यों में रुचि बढ़ेगी, धार्मिक यात्राएं होती हैं और भाग्य से संबंधित सारे कार्यों की सिद्धि होती है। और लग्न पर दृष्टि रहने से आपका शारीरिक स्वास्थ्य बढ़िया रहेगा, मन सोचे चाहे कार्य आपके सिद्ध होंगे। इसके साथ ही साथ जो है नौवीं दृष्टि विद्या बुद्धि ज्ञान के स्थान पर पड़ रही है, संतान सुख की वृद्धि होगी। कार्य व्यापार लॉटरी सट्टा और जो आपके शेयर मार्केट के काम करने वाले रहते हैं उनके लिए इस क्षेत्र में भी आपको लाभ मिलेगा और जिनके कार्य रुके हुए हैं उनके सारे कार्यों की सिद्धि होगी। अब हम देखते हैं कि किस प्रकार से कर्क राशि वालों के लिए गुरुदेव बृहस्पति अपना असर दिखाएंगे। तो गुरुदेव बृहस्पति कर्क राशि वालों के लिए अष्टम में आ रहे हैं, तो कर्क राशि वालों के लिए कुछ परेशानियां उत्पन्न हो सकती हैं। ऐसी स्थिति में जो है आपको शांति उपाय ज़रूर करना चाहिए। बृहस्पति के लिए आप पीली वस्तुओं का दान कर सकते हैं, गुरुवार का व्रत धारण कर सकते हैं या फिर सुनहरा रत्न आदि पहन सकते हैं, क्योंकि कर्क राशि वालों के लिए भाग्येश भी गुरु रहते हैं और अष्टम में चले जाने से कार्य व्यापार की हानि होगी, रोग आदि की उत्पत्ति होगी और मानसिक तनाव आपको उत्पन्न हो सकता है। तो इस प्रकार जो है कर्क राशि वालों के लिए जो है कुछ उपाय आदि करने से गुरुदेव आपको शुभ फल प्रदान करेंगे। क्योंकि धन स्थान पर गुरुदेव की दृष्टि पड़ रही है तो कुछ गुप्त धन की आपको प्राप्ति होगी, रुके हुए कार्य आपके पूर्ण होंगे। इसके साथ ही साथ व्यय भाव पर दृष्टि हो रही है तो यात्राओं पर खर्च हो सकता है, रोग अस्पताल इनमें आपका धन व्यय हो सकता है। और इसके साथ ही साथ जो है चतुर्थ भाव पे दृष्टि हो रही है तो भूमि वाहन भवन आदि के काम जो रुके हुए हैं उनमें आपको सफलता मिल सकती है या आप उन्हें खरीद सकते हैं। यदि आपके पास व्यवस्था नहीं है तो रुका हुआ काम है तो यह आपका पूरा हो सकता है। अगली राशि हम देखेंगे सिंह राशि वालों के लिए सप्तम स्थान पर गुरु का होचर, गोचर हो रहा है। तो गुरु के गोचर से जो है कार्य व्यापार में कुछ आपको परेशानी उठानी पड़ सकती है, दाम्पत्य जीवन में कुछ अनबन हो सकती है। साथ ही साथ गुरु की दृष्टि स्वास्थ्य लग्न पर है, लग्न पर रहने से आपका स्वास्थ्य बढ़िया रहेगा और धन्य धान्य पराक्रम की वृद्धि होगी और कार्यों की सिद्धि होगी। तो इस प्रकार से गुरुदेव बृहस्पति आपको सुफल प्रदान करेंगे। कन्या राशि वालों के लिए छठवें स्थान पर गुरु का गोचर हो रहा है तो ऋण रोग और शत्रुओं पर आपको विजय की प्राप्ति होगी। लेकिन गुरु की जो पांचवी जो गुरु की छठवें स्थान पर रहने के कारण जो है गुरु की जो दृष्टि पड़ रही है वह व्यय स्थान पर पड़ रही है, तो खर्चों की अधिकता आपको लगी रहेगी। इसके साथ जो है दसम स्थान पर कर्म क्षेत्र पर गुरु की दृष्टि रहने से आपके कार्यों की सिद्धि के योग बनेंगे। आप जो है जिन भी कार्य कर रहे, नौकरी है, कार्य है, व्यापार है, व्यवसाय है, इनमें आपको मान सम्मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी और कार्य सिद्धि के योग बनेंगे। इसके साथ ही साथ गुरु की जो दृष्टि पड़ रही है वह पराक्रम पे पड़ रही है, तो आपके नए कार्य हो सकते हैं, भाई बहनों से सहयोग मिल सकता है, परिवार के लोगों से आपको सहयोग मिल सकता है। इसके बाद हम देखेंगे तुला राशि वालों के लिए पंचम भाव में जो है गुरु का गोचर हो रहा है, तो पंचम भाव में गुरु का गोचर अत्यंत शुभ है। कार्य, व्यापार, नौकरी और शादी विवाह, संतान, इन सब क्षेत्रों में आपको सफलता के योग बनेंगे। मार्केट में यदि काम कर रहे हैं तो लाभ के योग बनेंगे, अच्छे लाभ के योग बनेंगे और चौतरफा आपको लाभ की प्राप्ति होगी। गुरु की दृष्टि भाग्य में रहने से आपके भाग्य भाव की वृद्धि होगी। साथ ही साथ लग्न पे रहने से शारीरिक स्वास्थ्य आपका उत्तम रहेगा। तो जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार से तुला राशि वालों के लिए भी गुरु का गोचर अति शुभ फल प्रदान करेगा। अब आती है वृश्चिक राशि। तो वृश्चिक राशि वालों के लिए हम देखेंगे कि गुरु का गोचर क्या असर करेगा। तो वृश्चिक राशि वालों के लिए जो है चतुर्थ भाव में गुरु का गोचर हो रहा है। जब भी चौथे भाव में गुरु का गोचर होता है यह कष्ट प्रदान करता है, शोक उत्पन्न करता है, परिवार में हानि होती है या लड़ाई झगड़ा हो जाए या शोक उत्पन्न हो जाए, किसी न किसी प्रकार की आपको हानियाँ उठानी ही पड़ती हैं। तो इनसे आपको सावधानी रखनी पड़ेगी। इसके लिए आप गुरु की शांति आदि कर सकते हैं। गुरु की दृष्टि दसम पे पड़ रही है, कार्य व्यापार में आपको सफलता देंगे। व्यय भाव पे पड़ रही है तो आपके कार्य व्यापार के क्षेत्र में जो है हानि के योग बन सकते हैं, आपको कुछ हानि उठानी पड़ सकती है, खर्च अधिक हो सकता है। किसी पर भी अनायास विश्वास ना करें। और और जो है राज्य सरकार से कुछ दिक्कतें उत्पन्न हो सकती, नौकरी कार्य इनमें भी परेशानियां उत्पन्न हो सकती हैं। अष्टम भाव की अष्टम भाव पर गुरु की दृष्टि रहने से गुप्त स्थान, गुप्त कार्यों से आपको लाभ के योग बनेंगे। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद हम देखते हैं अगली राशि जो आ रही है वह आ रही है धनु राशि। तो धनु राशि वालों के लिए पराक्रम भाव पे गुरु का गोचर हो रहा है। तो जब भी पराक्रम भाव पे गुरु का गोचर होता है तो यह पराक्रम को बढ़ाने वाला हो जाता है और साथ ही भाग्य में दृष्टि रहने से भाग्य के सहारे आपके सारे काम सिद्ध होंगे। और इसके साथ गुरु की दृष्टि सप्तम भाव पे पड़ रही है। ऐसे में जिन भी लोगों के शादी विवाह अभी तक नहीं हुए हैं उनके इस वर्ष जो है शादी विवाह के पूर्ण योग बन रहे हैं। इसके साथ ही साथ लाभ में गुरु की दृष्टि रहने से आपको अच्छे लाभ के योग बनेंगे, आप हर क्षेत्र में लाभ प्राप्त करेंगे।
अब हम देखेंगे मकर राशि वालों के लिए गुरु द्वितीय भाव यानी कि पराक्रम, धन और कुटुंब के भाव पर गुरु का गोचर हो रहा है, तो यह गोचर आपके लिए शुभ फल प्रदान करेगा। गुप्त तरीकों से आपको धन की भी वृद्धि होगी, साथ ही साथ शत्रुओं पर विजय की प्राप्ति होगी और इसके साथ ही साथ जो है कार्य व्यापार के क्षेत्र में आपको नौकरी आदि संबंध में मान सम्मान के क्षेत्र में आपको विशेष मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति के योग बनेंगे। कुंभ राशि वालों के लिए क्योंकि लग्न में ही गुरु का गोचर हो रहा है तो कुछ ना कुछ आपके लिए शुभ कर्म तो होंगे, लेकिन कुछ आपको जो है परेशानियां, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां आपको परेशान कर सकती हैं, स्वास्थ्य आपका खराब हो सकता है, तो यह थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। लेकिन गुरु की दृष्टि पंचम भाव पे पड़ रही है, यानी विद्या, बुद्धि, ज्ञान, पारिवारिक शांति, संतान, विवाह, तो इनसे संबंधित कार्य यदि आपके रुके हुए हैं तो इन क्षेत्रों में आपको विशेष सफलता के योग बनेंगे। मार्केट में काम कर रहे हैं तो इससे इसके आपको बढ़िया लाभ के योग बनेंगे। और इसके साथ भाग्य पर गुरु की दृष्टि रहने से भाग्य आपका इस वर्ष आपका सदैव साथ देगा। सप्तम भाव पर दृष्टि रहने से दाम्पत्य जी पर, पर जो है सुख आपको मिलेगा, विवाह के योग बनेंगे, मंगल कार्य होंगे। इस प्रकार से कुंभ राशि वालों के लिए भी गुरु जो है मिश्रित फल उत्पन्न करेंगे। अब हम देखते हैं कि मीन राशि वालों के लिए गुरु अपना क्या प्रभाव देंगे। तो मीन राशि वालों के लिए जो है गुरु का जो गोचर बारहवें स्थान पे हो रहा है, ऐसी स्थिति में आपको खर्च अधिक होंगे, कार्य व्यापार सारे क्षेत्रों में आपको हानियाँ उठानी पड़ सकती हैं, नौकरी से संबंधित बाधाएं आपको उत्पन्न हो सकती हैं, कोई बड़ी परेशानी आपको आ सकती है। इसके साथ ही साथ गुरुदेव की दृष्टि छठवें भाव पे ऋण रोग और शत्रुओं पे बढ़ रही, तो इन पे आप विजय प्राप्त कर सकते हैं। चतुर्थ भाव पे दृष्टि रहने से भूमि, वाहन, भवन इनसे संबंधित कार्यों में आपको विशेष सफलता के योग बनेंगे। और इसके साथ अष्टम भाव पर दृष्टि रहने से कुछ गुप्त रोग भी उत्पन्न होंगे, लेकिन गुप्त कार्यों से आपको विशेष लाभ के योग बन सकते हैं। तो मीन राशि वालों के लिए बार बार गुरु जो रहता है कष्टकारी होता है, तो आपको उपाय शांति करना पड़ेगा, तो यह शुभ फल प्रदान करेंगे। नहीं तो आजीविका के क्षेत्र में आपको परेशानियां उत्पन्न हो सकती हैं, चाहे आपका कार्य व्यापार छूट जाए या हानि हो जाए या किसी प्रकार की धन हानि हो जाए या किसी प्रकार की बीमारी से आप परेशान हो जाएँ, तो इस प्रकार के योग बनेंगे। तो जी हाँ दोस्तों, आज मैंने आपको जो है 20 नवंबर से लेकर के 13 अप्रैल 2022 तक जो गुरु हैं वह कुंभ राशि में रहेंगे। इसके बाद पुनः अपनी मीन राशि में गुरु प्रवेश करेंगे। तो इसका, इसके लिए अगला वीडियो फिर बनाया जाएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। जानकारी अच्छी लगे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।